Hello everyone, welcome to the presentation concept. और आज हम Gears डायग्राम को powerpoint में कैसे क्रिएट करते हैं वो देखेंगे। ठीक है, तो Gears डायग्राम का थोड़ा सा कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं। ये बिजनेस डायग्राम है, Gears डायग्राम, जो बिजनेस प्रेजेंटेशंस में बहुत यूज़ होता है। लाइक अभी जिस तरीके से गियर में एक्चुअल में आपको फिनिश्ड प्रोडक्ट दिखाता हूँ जो अभी इस स्लाइड में, इस ट्यूटोरियल में जो भी क्रिएट करने वाले हैं स्लाइड शो में। देखिए Gears क्रिएट किए हैं मैंने, यहाँ पर तीन Gears हैं, ठीक है, और उनका उनमें एनिमेशन लगाया हुआ है। और इसका कॉन्सेप्ट सिर्फ इतना है कि हेड में कुछ Gears मूव कर रहे हैं, लाइक ब्रेन कुछ सोच रहा है और आप विजुअली उसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं किसी डेटा को, जो एक लाइट है जो विजुअली आईज से आ रही है। इस तरीके से आप रिप्रेजेंट कर सकते हैं Gears डायग्राम को, और बिजनेस प्रेजेंटेशन में ज़्यादा यूज़ होते हैं। तो अब इसको स्टार्ट करते हैं कि आप ऐसे स्क्रैच से कैसे क्रिएट करेंगे। ठीक है, अभी मैं न्यू स्लाइड ले लेता हूँ। ठीक है, अ, मुझे shapes में जाना होगा, पहले इंसर्ट में shapes में आना पड़ेगा। उसके लिए स्टार्स एंड बैनर्स के सेक्शन में यहाँ पर 12 पॉइंट स्टार मैं ले रहा हूँ इसके लिए। ठीक है, क्लिक किया, शिफ्ट प्रेस करके मैंने इसको ड्रॉ किया। अच्छा, स्टार शेप जब आप ड्रॉ करेंगे आपको यहाँ पर एक येलो एडिट पॉइंट दिख रहा होगा, ये वाला। ये येलो एडिट पॉइंट इसके स्पाइक को कंट्रोल करता है, एंगल को कंट्रोल करता है। देखिए नीचे किया मैंने थोड़ा सा, एक्चुअली मुझे स्पाइक्स बनाने, थोड़े से स्पाइक्स बनाने हैं। ठीक है, जब स्पाइक क्रिएट हो जाएंगे उसके बाद अब मुझे करना क्या है, देखिए मैं फर्स्ट इसको रेप्लिकेट कर रहा हूँ, इसको मैंने रेप्लिकेट करना, करना है इसको। ठीक है, अब इस शेप में और इस शेप में क्या फ़र्क है, इसमें सिर्फ इतना ही फ़र्क है कि आपके जो स्पाइक्स है ना वो इस शेप में नहीं है, तो मुझे स्पाइक्स को हटाना है। ठीक है, मेरा सिर्फ मोटो इतना है इसमें, तो मैं इंसर्ट में जाऊंगा, शेप में जाऊंगा और यहाँ पर मेरे पास आप देखोगे सर्कल, बेसिक shapes के अंदर सर्कल हॉलो मिलेगा आपको, ये आपको ड्रॉ करना है। ठीक है, ये आप ड्रॉ कर लीजिए और इस सर्कल को आपको इतना बड़ा करना है कि जो इनर सर्कल है वो इसको ओवरकम कर जाए, स्पाइक्स के नीचे आ जाए थोड़ा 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 थोड़ा। अभी देखिए अगर इस शेप को, अब इस शेप में से मुझे हॉलो सर्कल वाली शेप को सब्ट्रैक्ट करना ताकि मेरे को ये चीज़ मिल जाए इतनी जो मुझे विजिबल है अभी इस सर्कल में। ये इसका कॉन्सेप्ट है। तो इसके लिए आप पहले स्टार को सिलेक्ट करेंगे, सेकंड आप हॉलो सर्कल को सिलेक्ट करेंगे क्योंकि फर्स्ट में से सेकंड को सब्ट्रैक्ट करना है। शेप फॉर्मेट में जाएंगे, मर्ज शेप में जाएंगे और इसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे। ठीक है, एक क्विक टिप देना चाहता हूँ यहाँ पर मैं। अभी हो सकता है ये मेरा सेंटर में है, ठीक है, ये दोनों स्टार शेप और ये हॉलो शेप सेंटर में होने चाहिए। सपोज आपने इस तरीके से हॉलो क्रिएट किया या इस तरीके से किया, तो आपको पहले इसको शेप फॉर्मेट में जाके दोनों को सिलेक्ट करने के बाद अलाइन में जाके सेंटर करना होगा, अलाइन में जाके फिर मिडल करना होगा, ठीक है, इस तरीके से। तो मेक श्योर कर लीजिएगा ये सेंटर और मिडल होना चाहिए, ठीक है। तो फर्स्ट इसको सिलेक्ट किया, सेकंड हॉलो को सिलेक्ट किया, shape format, merge shape, subtract. ये मेरा पहला गियर मुझको मिल गया, जो बेसिक गियर था मेरा ये वाला। इसको मैं डिलीट कर देता हूँ पहले वाले को, <clears throat> ठीक है। अभी फर्स्ट गियर मेरा क्रिएट हो चुका है। अब मुझे सेकंड गियर, गियर क्रिएट करना है ये वाला। इसमें कुछ नहीं है, इसमें मैंने सर्कल को लेके सब्ट्रैक्ट किया हुआ बीच में से, और इसमें हॉलो सर्कल को सब्ट्रैक्ट किया हुआ। तो इसको जल्दी से कर लेते हैं दोनों shapes में। इसको नो आउटलाइन कर देता हूँ इस वाली शेप को मैं, right click, format shape, line, no line, ठीक है। इसकी आउटलाइन नो कर दी, कंट्रोल डी प्रेस करना हूँ डुप्लीकेट करने के लिए, ठीक है। कंट्रोल डी अगेन प्रेस किया तीसरे को, तीसरे वेरिएशन को क्रिएट करने के लिए। पहले, पहले में से मुझे इंसर्ट, फिर से सर्कल, सर्कल में जाना पड़ेगा, इंसर्ट शेप और सर्कल, मैंने ये क्रिएट किया सर्कल, ठीक है। इसको आप छोटा बड़ा अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं जैसे आपको ठीक लगे। अगेन मेक श्योर कि ये दोनों आपके अलाइन सेंटर हों, अलाइन मिडल हों, ठीक है। अब मुझे फर्स्ट बेसिक शेप जो गियर की थी उसमें से मुझे सर्कल को रिमूव करना है, तो again shape format, merge shape, subtract. ये मेरा दूसरा बेसिक गियर मिल गया मुझे, ये वाला। अब तीसरा मुझे क्रिएट करना है जिसमें से हॉलो सर्कल को मुझे सब्ट्रैक्ट करना है, right. Insert shapes, hollow circle, ये वाला जस्ट मैं क्रिएट कर लेता हूँ हॉलो सर्कल इस तरीके से। मेक श्योर सेंटर मिडल हो। नाउ इसमें से हॉलो सर्कल रिमूव करना है, शेप फॉर्मेट में है, हम मर्ज शेप में जाएंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे। <clears throat> तीनों बेसिक shapes मेरे को Gears की मिल चुकी हैं, राइट। अच्छा, ये हेड की शेप है, ये मैंने एस वी जी डाउनलोड की है इंटरनेट से। मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा जहाँ से आप इस हेड को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी मैं इसको क्रिएट नहीं कर रहा हूँ, जस्ट मैंने कॉपी पेस्ट कर रहा हूँ अपनी स्लाइड पे और उसको सेंड टू बैक कर दूंगा राइट क्लिक करके, ताकि पीछे चला जाओ, गियर विजिबल हो। तीनों Gears को मैं सिलेक्ट करूँगा, उसके बाद मैं शिफ्ट प्रेस करूँगा अपने कीबोर्ड से और उसको और छोटा कर लूँगा, इस तरीके से। अब मैं यहाँ पर अपने Gears को फिट कर सकता हूँ, ठीक है। अब इस Gears को फिट भी कर लेते हैं। फिट किस तरीके से करना है, इसको आपको थोड़ा सा रोटेट करना होगा इस तरीके से, ताकि ऐसा लगे कि इसके अंदर फिक्स्ड है, इन दोनों के बीच में फिक्स होना चाहिए। जो रोटेट करना पड़ेगा, थोड़ा सा टाइम लगेगा। आप इसमें कीबोर्ड के लेफ़्ट राइट एरो की का यूज़ करके भी करना है इसको, तो ये फिट आ जाएगा, ठीक है। सेम यहाँ पर भी हम करेंगे, एरो कीज़ का यूज़ किया मैंने इसको सेट करने के लिए, ठीक है। अच्छा, अभी मेरे Gears रेडी हैं, राइट। इनमें मुझे एनिमेशन लगाना है, बट मैं अभी एनिमेशन नहीं लगा रहा हूँ। नेक्स्ट स्टेप मैं आपको ये क्रिएट करके बताऊंगा, ये बीम ऑफ लाइट कैसे आपको क्रिएट करना है, उसके बाद में एनिमेशन लगाएंगे, ठीक है। तो इस बीम ऑफ एनिमेशन बीम सॉरी इस बीम को आप क्रिएट करने के लिए क्या करेंगे, इंसर्ट में जाके एक शेप लेंगे जिसको हम ट्रेपेजॉइड कहते हैं। इंसर्ट shapes, और यहाँ पर बेसिक शेप के सेक्शन में ये है हमारा ट्रेपेजॉइड। ट्रेपेजॉइड लेंगे, क्रिएट करेंगे, आप इसको ड्रॉ कर लीजिए रफली, ठीक है। 90 डिग्री रोटेट करेंगे राइट में, शिफ्ट प्रेस किया मैंने और माउस की से माउस की राइट क्लिक से उसे रोटेट कर दिया। इसमें येलो एडिट पॉइंट है, अब आपको दिख रहा होगा येलो एडिट पॉइंट इसकी विड्थ को कंट्रोल करता है। येलो एडिट पॉइंट से आप इसको डाउन कर सकते हैं। इस तरीके से लगेगा कि जैसे बीम ऑफ लाइट मतलब इसी तरफ तरफ आ रहा है, ठीक है। नो आउटलाइनिंग करनी है इसकी, फॉर्मेट शेप में जाके नो आउटलाइन, नो आउटलाइन, ठीक है। अभी इसके अंदर मैं एक चीज़ के, ठीक है, इसकी कलर, इसको कलर दे देते हैं ग्रेडियंट वाला, जो भी मैंने उसमें क्रिएट किया है। फिल में जाऊंगा, ग्रेडियंट फिल, फर्स्ट ऑफ, इसको कहते हैं stop, first stop one of two. इस स्टॉप वन ऑफ टू में आप वाइट कलर डालेंगे, ये स्टॉप टू ऑफ टू, इसको आप वाइट रखेंगे, सेम कलर का रखना है आपको, ठीक है। मैंने अपने पहले ट्यूटोरियल में भी बताया था कि ग्रेडियंट इफेक्ट जो फेड इफेक्ट होता है, कम्प्लीटली फेड इफेक्ट, यानी एक ही कलर रहेगा और वो कलर फेड होता जाएगा दूर तक, उस इफेक्ट को कैसे क्रिएट करते हैं मैं आपको दोबारा से बता रहा हूँ। आपको दोनों स्टॉप्स को सेम कलर का रखना है, ये किसी भी कलर के हो सकते हैं, ज़रूरी नहीं है वाइट रखना है, ठीक है। लेकिन अभी स्लाइड में जो मैच हो रहा है मैं उसके अकॉर्डिंग कर रहा हूँ। वाइट कलर अच्छा लगता है एक फेड इफेक्ट में, तो वाइट यहाँ पर ज़्यादा शेड है, फिर धीरे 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 फेड होता गया है, ठीक है। तो इसी को क्रिएट करेंगे।
दोनों स्टॉप में आपको सेम कलर रखना है, ठीक है। ट्रिक क्या है, सेकंड स्टॉप पे क्लिक करेंगे आप तो ट्रांसपेरेंसी देखिए ज़ीरो परसेंट है। अभी इस ट्रांसपेरेंसी को इंक्रीज करके आपको हंड्रेड परसेंट करना है, ठीक है। अभी क्या हो रहा है, यहाँ पर तो फेड हो चुका है ये लेफ्ट हैंड साइड पे, right, but right hand side पे मुझे थोड़ा सा ज़्यादा लग रहा है वाइट, ठीक है, इतना वाइट नहीं चाहिए। तो ज़्यादा वाइट कहाँ पर है, यहाँ पर, राइट। और स्टॉप टू ऑफ टू मैं हंड्रेड परसेंट ट्रांसपेरेंट कर चुका हूँ, तो यानी स्टॉप वन ऑफ टू ये है जो ज़्यादा वाइट है। इसकी ट्रांसपेरेंसी को अब इसको रिड्यूस करूँगा मैं यहाँ से, ये देखिए थोड़ा मैच करने के लिए जस्ट। अभी लग रहा है हाँ ओके है, इसको आप इंक्रीज़ कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग, जैसे चाहें वैसे, ठीक है। बीम ऑफ लाइट आपका क्रिएट हो चुका है। अभी क्या है, अगर मैं इसको थोड़ा सा जूम करूं तो यहाँ ओवरलैपिंग आएगी आपकी, राइट, ये ओवरलैपिंग आई है। पहला तरीका तरीका तो ये है कि आप इसको राइट क्लिक करके एडिट पॉइंट्स करके फिर इसको फिक्स करें, बट ये मैं प्रेफर नहीं करूँगा, ठीक है। ठीक है, वो हो जाता है धीरे धीरे, वो सेटअप आप करोगे फिक्स बैठेगा, बट एक्यूरेट तरीका मैं आपको बताता हूँ। एक्यूरेट करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, जो हेड की शेप है इसको डुप्लीकेट करो। हेड की शेप डुप्लीकेट करी, मैं इसको एक कोई भी रैंडम कलर दे रहा हूँ वाइट, ताकि वो आपको विजिबल हो अभी, ठीक है। मैंने दो हेड, मतलब एक हेड को डुप्लीकेट किया और उस हेड को जो डुप्लीकेट किया है उसको मैंने सेम पोजीशन पे रखा है, ब्लैक के वो ब्लैक से ओवरलैप कराया है एग्जैक्ट पोजीशन। नाउ आप याद रखने वाली बात यह है कि आपको पहले बीम लाइट को सिलेक्ट करना है, क्योंकि बीम लाइट ओवरलैप कर रहा था थोड़ा सा इस पर, ठीक है। तो बीम लाइट में से मैं इस हेड को रिमूव कर दूंगा, ठीक है। तो जो भी ओवरलैपिंग थी वो इस हेड के साथ में सब्ट्रैक्ट हो जाएगी और आपको एग्जैक्ट शेप मिलेगी। ये फंडा था इसमें, ठीक है। तो shape format, merge shape, subtract, see कितना मतलब परफेक्शन, कितनी परफेक्शन से हुआ है ये काम देखिए, क्योंकि आपने सब्ट्रैक्ट कर दिया इसमें से, और पीछे वाला हेड तो मेरा था ही, मैंने इसलिए डुप्लीकेट किया था। ओके, अभी हम यहाँ तक पहुँच चुके हैं। अब मुझे Gears की मूवमेंट चाहिए, ठीक है। अब मुझे Gears को कैसे मूव कराना है, तो इसमें एनिमेशन लगाते हैं। तीनों Gears को सिलेक्ट करते हैं, सॉरी, तीनों Gears को सिलेक्ट किया, राइट। थोड़ा सा मैं इसको इधर रख रहा हूँ, राइट। तीनों को सिलेक्ट करने के बाद एनिमेशन टैब में जाना है, ऐड एनिमेशन में जाना है, फिर एम्फेसाइज के अंदर आपको स्पिन मिलेगा। स्पिन देखिए अब ये बहुत फास्ट मूव हो रहा है, ठीक है। देखिए अभी इसके एनिमेशन पेन में जाओगे आप, ठीक है, इसकी सेटिंग को चेंज करना है, कहने का मतलब मुझे अभी बहुत ज़्यादा फास्ट मूव हो रहा है, उसको चेंज करना है, तो एनिमेशन पेन में जाइए, एनिमेशन टैब में ही मिलेगा ये आपको। एनिमेशन प्लेन पे, पेन पे जब क्लिक करेंगे तो आपका ये एनिमेशन पेन का फॉर्मेट बॉक्स ओपन हो जाएगा। यहाँ पर एक ड्रॉप डाउन दिख रहा होगा आपको, क्लिक कीजिए इस पर, नीचे टाइमिंग आ रहा होगा ऑप्शन, टाइमिंग पे क्लिक कीजिए। अभी यहाँ पर देखिए ड्यूरेशन जो है वो टू सेकेंड की है, राइट। मैं इसको ट्वेंटी सेकेंड कर देता हूँ ताकि विजिबल हो और आराम से गियर मूव हो, ठीक है। सो क्लिक किया, सी। अब देखिए एक चीज़, अगर मैंने गियर को मूव किया, अब देखिए सिंक्रोनाइजेशन बिल्कुल भी नहीं है, तीनों ही क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव हो रहे हैं। चलो में ऐसा लग नहीं रहा है कि ये गियर इसको कंट्रोल कर रहा है और इसको कंट्रोल कर रहा है, क्योंकि अगर एक क्लॉकवाइज डायरेक्शन में होगा, ठीक है, या फिर एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में कर दें तो एक क्लॉक में घूमना चाहिए, फिर ये भी क्लॉक में। कॉन्सेप्ट ये है। अभी इसको चेंज करने के बाद देखिए इफेक्ट ऑप्शन में जाऊंगा मैं, किसी को काउंटर क्लॉकवाइज कर दूंगा। अब आप प्रीव्यू करके देखेंगे, देखिए सिंक्रोनाइज्ड है अभी गियर पूरा का पूरा, ठीक है। तो अभी तक हमने इतना अचीव कर लिया है। अब नेक्स्ट मैं देखिए इसमें आइकन्स में और इस टेक्स्ट में इतना कुछ है नहीं, लेकिन मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगा यहाँ पर। आप जब भी आपने देखा होगा कि लॉरेम इप्सम एक डमी टेक्स्ट है, आप उसको कॉपी पेस्ट करते हैं, राइट, किसी भी साइट पे जाएंगे कॉपी पेस्ट करेंगे, लेकिन powerpoint में एक ऐसा फंक्शन है जो रैंडम टेक्स्ट को जनरेट करता है। अभी मैंने यहाँ पर क्या लिखा था, देखो the quick brown fox jumps over the lazy dog, ये जनरेटेड टेक्स्ट है, ये मैंने लिखा नहीं है, ये मैंने टाइप नहीं किया है अपने हैंड से, मैंने powerpoint में फंक्शन का यूज़ करके इसको जनरेट किया है, ठीक है। तो ये मेरी एक <clears throat> bonus, bonus trick मान लीजिए इसको आप, जो मैं इस वीडियो में देना चाह रहा हूँ आपको लास्ट में। इसको जनरेट करते हैं, देखिए कैसे बनेगा। मैं पहले टाइम सेविंग के लिए जस्ट इसको कॉपी पेस्ट कर रहा हूँ अपनी स्लाइड पे, ठीक है। अब मुझे नीचे वाला टेक्स्ट चाहिए, ये वाला, देखिए सिखाने, हम्म, इंसर्ट में गया, टेक्स्ट बॉक्स में गया, यहाँ मैंने टेक्स्ट बॉक्स को ड्रॉ कर लिया है ताकि आपको क्लियरली दिखे हो क्या रहा है। इसको मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ आप लोगों के लिए, ठीक है। अब देखिए सबसे पहले मैं करूँगा इक्वल टू, जैसे जनरली आप एक्सेल वगैरह में करते हैं, सेम इक्वल टू, क्योंकि कोई भी आपको सम का फॉर्मूला चाहिए किसी भी, इसलिए मैं रैंडम जनरेट कर रहा हूँ टेक्स्ट। तो रैंडम टेक्स्ट जनरेटर है तो सिंपल उसका आपको रैंडम का क्या आर ए एन डी याद रखने के लिए, R A N D random.
इतना ही आपको रखना है। उसके बाद पैरेंथेसिस ओपन क्लोज करके उसके बीच में आप आपको आर्ग्यूमेंट देना है, ठीक है। मैं वन देता हूँ और पैरेंथेसिस के बाहर आके यहाँ एंटर प्रेस करूँगा। अभी मैं मैंने जैसे ही एंटर प्रेस करूँगा, ये देखिए ये मेरा रैंडम टेक्स्ट जनरेट हो गया है। अब आप कहोगे यहाँ पर तो बहुत सारा टेक्स्ट है, यहाँ पर तो मैंने मेरे पास एक ही है, ठीक है, तो उसका भी फॉर्मूला है। मैंने फर्स्ट आर्ग्यूमेंट दिया था, अभी आप सेकंड आर्ग्यूमेंट भी वन दे दो, बाहर आओ इसके और एंटर प्रेस करो। देखिए यानी एक लाइन आएगी, एक पैराग्राफ आएगा, इसका मतलब ये है एक लाइन और एक पैराग्राफ आया आपका। ये रैंडमली जनरेट कर रहा है Powerpoint में, मैंने कहीं से कॉपी पेस्ट नहीं किया है, रैंड फंक्शन का यूज़ करके, ठीक है। एक ये बोनस टिप मैंने आपको दे दी। इसको आप ऐसे कॉपी पेस्ट करके यहाँ लगाइए, इसका कलर वाइट चेंज कर दीजिए, जैसे भी आपको ठीक लगे, छोटा कर दीजिए टेक्स्ट को, ठीक है, मिडल कर दीजिए इसको लाइन, ओके। ये मेरा ऑलमोस्ट कंप्लीटेड है। तो ये Gears का कॉन्सेप्ट था जो भी हमने अपने मतलब शेप से ही बनाया जो भी। और thank you so much for watching this video. अगली वीडियो में मिलते हैं।